काउंटर करंट मैकेनिज्म में देखिए मेनली सबसे पहले तो आपको जानना है कि काउंटर करंट का मतलब क्या होता है। काउंटर मतलब होता है उल्टा, करंट मतलब किसी भी लिक्विड का फ्लो। तो जो भी लिक्विड्स का फ्लो है वो उल्टा चल रहा है यहाँ पर काउंटर करंट मैकेनिज्म में। होता क्यों है जनरली? पहली बात किस किस के बीच में होता है, कितने काउंटर करंट बनते हैं और होता क्यों है, ये सारी चीज़ें हमें देखनी है। होता तो इसलिए है कि कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन करना है, हमें हाईली कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन बनानी है। अब देखिए ये जो हमारा पीसीटी के बाद लूप ऑफ हेनले है, ये हमारा descending limb of loop of Henle और ascending limb of loop of Henle, इन दोनों के वाटर के जो इन दोनों के जो फिल्ट्रेट के फ्लो हैं ये अपोजिट डायरेक्शन में है, तो ये एक काउंटर करंट बनता है। इसके अलावा वासा रेक्टा जो पेरीट्यूबुलर कैपिलरीज की एक ब्रांच निकलती है जिसे हम वासा रेक्टा कहते हैं, इसका descending limb and ascending limb, इन दोनों के बीच में एक काउंटर करंट बन रहा है और वासा रेक्टा और लूप ऑफ हेनले के बीच में एक ऊपर जा रहा होता है, एक नीचे, एक ये काउंटर करंट बनता है। तो टोटल हमारे नेफ्रॉन में तीन काउंटर करंट बनते हैं। अब इसी से होगा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन। अब देखिए कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन होगा कैसे, मेनली आपको ये बात तो पता ही है कि नेफ्रॉन के सारे पार्ट्स कॉर्टेक्स में होते हैं, लूप ऑफ हेनले जो है या फिर कलेक्टिंग डक्ट और लूप ऑफ हेनले, ये दोनों के दोनों हमारे मेड्यूला में होते हैं। तो हमारा जो मेड्यूलरी पिरामिड्स होते हैं ना, उनमें कॉन्सेंट्रेशन का कुछ लेवल ऐसे वेरी करता है, 300, 600, 900 एंड 400। इसका जो इंटरस्टिशियल स्पेस है इसका कॉन्सेंट्रेशन कुछ इस टाइप से वेरी करता है। अब जैसे ही ये डिसेंड कर रहा है हमारा लूप ऑफ हेनले, यहाँ से कॉन्सेंट्रेट होना स्टार्ट होता है because of this interstitial fluid concentration. अब ये होता कैसे है हम ये देख लेते हैं। ये हमारा बोमेन्स कैप्सूल है, यहाँ हमारी है कैपिलरीज, ब्लड कैपिलरीज। हमारे ब्लड का जो कॉन्सेंट्रेशन है 300 मिली ऑस्मोल के बराबर का होता है, जो फिल्ट्रेट आता है उसका भी 300 मिली ऑस्मोल के बराबर का ही होता है। अब ये जो पीसीटी है यहाँ से वाटर और सॉल्ट दोनों के लिए परमिएबल है ये पीसीटी, तो दोनों यहाँ से निकलते हैं। तो यहाँ पर जो कॉन्सेंट्रेशन है फ्लूइड का 300 ही रहता है क्योंकि दोनों बराबर निकल रहे हैं। जैसे ही ये हमारा मेड्यूलरी रीजन में आता है 300 कॉन्सेंट्रेशन ही लेकर आता है। मेड्यूलरी रीजन की भी 300 ऑस्मोलैरिटी है, बट जैसे जैसे ये डिसेंड करता जा रहा है इस मेड्यूलरी इंटरस्टिशियम की कॉन्सेंट्रेशन हमें बढ़ती हुई दिख रही है। इसकी बढ़ती हुई कॉन्सेंट्रेशन देखकर हमारी जो डिसेंडिंग लिम्ब है लूप ऑफ हेनले की, ये वाटर रिलीज आउट करती है, डिफ्यूज आउट करना स्टार्ट कर देती है, क्योंकि ये वाटर के लिए परमिएबल है। आपको ऐसे ध्यान रखना है कि जैसे ही हमने सारा वाटर दे दिया है तो सबसे पहले वाटर लेंगे, उसके बाद में सॉल्ट। तो वाटर के लिए ये परमिएबल है, वाटर इससे बाहर निकलता जाएगा और ये कॉन्सेंट्रेट होता जाएगा। अंदर का जो फिल्ट्रेट है उसका भी कॉन्सेंट्रेशन जो हमारा मेड्यूलरी इंटरस्टिशियम है उसी के बराबर का 300, फिर 600, 900 और 1200 तक वेरी करेगा। नीचे आते आते ये 1200 हो जाएगा। फिर जब ये असेंडिंग लिम्ब में ऊपर जाएगा तो फिर से इंटरस्टिशियम का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो कम होता जाएगा, तो इसमें से सॉल्ट के लिए परमिएबल है ये वाला लिम्ब, सॉल्ट बाहर रिलीज आउट करते जाएंगे। यहाँ आते आते इसका जो कॉन्सेंट्रेशन है 300 बराबर हो जाएगा। ऊपर आकर इसका जो कॉन्सेंट्रेशन है 200 मिली ऑस्मोल के बराबर का हो जाता है डीसीटी में। देखिए यहाँ तक जितना भी हुआ ना, ये तो हो गया कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन।
अब काउंटर करेंट करने के लिए ये जो हमारा वासा रेक्टा चल रहा है इसी के साथ साथ चल रहा है, आपको कुछ ध्यान नहीं रखना, आप ये ध्यान रखिए जैसे यहाँ से सॉल्ट निकल रहे हैं, वासा रेक्टा की जो डिसेंडिंग लिम्ब है ये सॉल्ट के लिए परमिएबल है, सॉल्ट को ले लेगी, और असेंडिंग लिम्ब वाटर के लिए परमिएबल है, वाटर को ले लेगी। कभी कभी थोड़े अमाउंट में सॉल्ट दे भी देती है। अब इसके बाद में जैसे ही इतना तो हमारा कॉमन चलना है नेफ्रॉन में, हमेशा ही चलना है। जब आपने व्रत रखा हुआ है, आपने अगर करवा चौथ का व्रत रखा है तो आपकी बॉडी में आपने कम पानी पिया है, होता क्या है, एडीएच नाम का हार्मोन आता है, कलेक्टिंग डक्ट और डीसीटी में वाटर चैनल्स को खोल देता है, जिससे कि वाटर बाहर जाना स्टार्ट हो जाता है, वाटर का रीएब्जॉर्प्शन हो जाता है, इधर से भी और इधर से भी, और कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन बन के फोर टाइम्स कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन जो है वो हमारा पास आउट हो जाता है। बट अगर हमारी बॉडी में सफिशिएंट अमाउंट ऑफ वाटर है तो फिर एक्वापोरिन्स खुलते नहीं है, थोड़ा बहुत सॉल्ट या वाटर बाहर निकल भी जाता है थोड़ा बहुत, और डाइल्यूट यूरिन जो है वो हम लोग आउट कर देते हैं क्योंकि पानी ज़्यादा है। ओवरऑल हमें करना क्या है, काउंटर करेंट का मतलब आपको जानना है कि तीन काउंटर करेंट बन रहे हैं। सॉल्ट कैसे जा रहा है, क्या परमिएबल है, डिसेंडिंग लिम्ब वाटर के लिए परमिएबल है, सबसे पहले हमें पानी वापस ले लेना है, आपको ऐसे ध्यान रखना है। फिर असेंडिंग होगा सॉल्ट के लिए परमिएबल, इसका उल्टा कर देंगे। अब जो हमारा वासा रेक्टा है इसका डिसेंडिंग लिम्ब सॉल्ट के लिए परमिएबल होगा क्योंकि ये यहाँ से ले लेगा, और ये होगा वाटर के लिए परमिएबल असेंडिंग लिम्ब जो कि वाटर को ले रहा होगा। तो descending limb loop of Henle का वाटर के लिए परमिएबल है और असेंडिंग लिम्ब वासा रेक्टा का वाटर के लिए परमिएबल है। आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। और कभी-कभी ये जो कलेक्टिंग डक्ट है यूरिया भी रिलीज आउट करती है इंटरस्टिशियम का जो कॉन्सेंट्रेशन है उसे मेंटेन करने के लिए। और एक और बात क्वेश्चन आता है कि जो इंटरस्टिशियम और ये जो कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन का पूरा प्रोसेस है ये हमारा किस किस के किस किस केमिकल की मदद से होता है, तो आपको ध्यान रखना है यूरिया और एनएसीएल की वजह से ही ये काउंटर करंट मैकेनिज्म और ये सारा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ यूरिन डन हो पाता है।